हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में VCD, जिसका फुल फॉर्म है विजिलेंस कंट्रोल यूनिट, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये मेनली हमारा लोको में लगाया जाता है। तो इसका काम क्या है एंड ये लगाने से हमारा क्या एडवांटेज हुआ, इसके बारे में डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे एंड जानेंगे। तो VCD जो कि ना हमारा लोको में लगाया जाता है, ये किस लिए लगाया जाता है? क्योंकि हमारा लोको में चलाने के लिए loco pilot and assistant loco pilot तो रहता है। तो VCD के काम क्या है, विजिलेंस करने का ज़रूरत क्यों पड़ा? तो ये जो loco pilot and assistant loco pilot रहता है, वो किसी भी कारण से, वो तो इंसान है, तो किसी भी कारण से उसका नींद आ सकता है और उसका हेल्थ प्रॉब्लम्स भी बिगड़ सकता है चलाने के टाइम। तो उस स्थिति में लोको में वो जो दो इंसान रहता है, loco pilot assistant loco pilot, उसका हेल्थ प्रॉब्लम, उसका नींद आने से हमारा लोको में जो ब्रेक रहेगा वो ऑटोमेटिकली लग जाएगा। इसीलिए ये VCD को, ये डिवाइस को हमारा लोको में लगाया गया है। क्योंकि ये नहीं रहेगा तो हमारा क्या होगा, लोको तो चलते ही रहेगा, सिग्नल रेड रहेगा तो भी क्रॉस कर जाएगा, हमारा जहाँ पे रुकना है वो तो नहीं रुकेगा, वो तो चलता ही जाएगा। तो हमारा loco pilot and assistant loco pilot हमारा अलर्टनेस नहीं होने से उसको अलर्ट करने के लिए ये VCD unit हमारा लगाया जाता है, जो कि ना हमारा हर एक 1 मिनट के अंदर, 60 सेकेंड के अंदर लोको पायलट अलर्ट है कि नहीं वो हमारा जांच करके देता है। तो ये VCD हमारा जो विजिलेंस कंट्रोल यूनिट है, इसका दो यूनिट है। इसका जो कैब यूनिट रहेगा, ये कैब यूनिट हमारा ALP की तरफ रहेगा। ALP जब जिस तरफ बैठता है उस तरफ इसका कैब यूनिट रहेगा VCD का। एंड इसका जो मेन यूनिट रहेगा, ये मेन यूनिट हमारा कैब 1 के बैक पैनल में रहेगा पीछे, ठीक है। तो कैब यूनिट हमारा ALP desk में रहेगा एंड मेन यूनिट इसका कैब 1 बैक पैनल में रहेगा। तो ये VCD जो विजिलेंस कंट्रोल यूनिट, जिसको हम लोग बोला लोको पायलट एक्नॉलेज करना होता है, ये 60 सेकेंड के अंदर ये VCD को एक्नॉलेज नहीं करने से क्या होगा, कुछ फंक्शन होगा, उसके बाद हमारा लोको का ब्रेक लग जाएगा एंड लोको खड़ा हो जाएगा। तो क्या क्या करने से ये VCD को एक्नॉलेज करा जा सकता है, तो ये देख लेते हैं। तो VCD को एक्नॉलेज करने के लिए फर्स्ट ऑफ हमारा लोको पायलट का पैर के नीचे जहाँ पे बैठता है उसका पैर जहाँ रहता है उस पर 3 फुट स्विच रहता है। एक रहता है सेंडर के लिए, एक रहता है हमारा VCD foot switch उसको एक्नॉलेज करने के लिए, एंड दूसरा रहता है हमारा PVF। तो हमारा जो स्विच है पैर के पास, ये है VCD फुट स्विच, इसको दबाने से हमारा क्या होगा, ये VCD acknowledge होगा, क्योंकि हमारा ये VCD 60 second के अंदर एक बार हमारा एक्नॉलेज होना चाहिए। लोको पायलट 60 सेकेंड के अंदर ये VCD को एक बार एक्नॉलेज नहीं करने से कुछ फंक्शन होने के बाद लोको का ब्रेक लगेगा। तो 60 सेकेंड के अंदर ये जो सारा पॉइंट हम लोग बोलेंगे इसको करने से ये VCD acknowledge होगा। पहला पॉइंट हो गया लोको पायलट का पैर के नीचे जो VCD foot switch रहता है, पैडल स्विच, फुट स्विच, वो दबाने से एक बार VCD acknowledge हो जाएगा। दूसरा, कैब में ये जो कैब यूनिट में VCD acknowledge push button भी रहता है, ये VCD acknowledge push button को दबाने से भी हमारा क्या होगा, VCD acknowledge होगा। 3 नंबर, हमारा सैंडर को ऑपरेट करने से हमारा क्या होगा, VCD acknowledge होगा। फोर्थ नंबर, हमारा जो MP रहता है मास्टर कंट्रोलर, और हम लोग मास्टर कंट्रोलर जब ख़राब हो जाते हैं तब EEC करता है, BPP BPR दबाता है, तो उस टाइम हमारा क्या होगा, नॉच बढ़ाने घटाने EEC press करने से और BPP BPR press करने से क्या होगा, ये हमारा VCD acknowledge होगा। फिफ्थ, MPS का पोजीशन फर्स्ट में रखेंगे तो क्या होगा, हमारा ये VCD acknowledge होगा। तो ये 5 पॉइंट है। पहला है VCD foot switch, pedal switch जो है उसको दबाने से, VCD acknowledge push button जो कैब में रहता है उसको दबाने से, और सैंडर को ऑपरेट करने से, MP EEC को ऑपरेट करने से एंड MPS जो हैंडल रहता है उसको फास्ट पोजीशन में रखने से क्या होगा, ये VCD हमारा एक्नॉलेज होगा। तो ये 5 पॉइंट से हमारा VCD acknowledge हो रहा है, ठीक है। तो ये 5 पॉइंट जो है, ये 5 काम हम लोग नहीं करें 60 सेकेंड के अंदर तो हमारा क्या होगा वो हम जान लेंगे। तो 60 सेकेंड के अंदर ये सारा चीज़ नहीं करने से कोई भी एक काम करना होगा, ठीक है, ये पांचों काम नहीं करना होता है, कोई भी एक करने से वो एक्शन एक्नॉलेज हो जाएगा। 60 सेकेंड के बाद क्या होगा, 8 सेकेंड के लिए एक लैंप जलेगा, VCD warning lamp जलेगा। वो कहाँ पे रहेगा, ये कैब यूनिट में रहेगा, ठीक है। जहाँ पे ALP बैठता है उस तरफ एक बॉक्स रहेगा, वो बॉक्स में इस तरफ ये पुश बटन यहाँ पे रहेगा, एक बाजार रहेगा यहाँ पे, और यहाँ पे लैंप रहेगा। तो 8 सेकेंड के लिए एक लैंप जलेगा।
तो 60 सेकेंड के बाद 8 सेकेंड तक हमारा लैम्प जला। वो लैम्प क्या होगा, देखने से हमारा जो लोको पायलट रहता है वो अलर्ट होने से वो ये जो 5 पॉइंट है उसको ऑपरेट करने से वो VCD हमारा एक्नॉलेज हो जाएगा, अभी तक एक्नॉलेज हो जाएगा। बट मान लीजिए वो 68 सेकेंड टोटल हो गया, 60 सेकेंड तक नहीं किया, उसके बाद 8 सेकेंड तक वो लैम्प वो नहीं देखा, तो टोटल हो गया 68 सेकेंड। तो 68 सेकेंड के बाद क्या होगा, फिर 8 सेकेंड के लिए ये लैम्प तो जलता ही रहेगा, उसके साथ ये जो बाजार है बाजार भी बजेगा, ठीक है। तो टोटल कितना हुआ 76 सेकेंड के बाद क्या होगा ना, हमारा VCD penalty brake apply हो जाएगा। तो टोटल क्या हुआ, ये 60 सेकेंड के अंदर हमारा लोको पायलट नहीं ऑपरेट करने से 8 सेकेंड तक एक लैम्प जला, उसके 8 सेकेंड तक वो लैम्प नहीं देखने से क्या होगा, लैम्प के साथ बाजार भी बजेगा, वो भी नहीं सुनने में आया, मान लीजिए उसका हेल्थ प्रॉब्लम बिगड़ गया, ठीक है, वो तब क्या होगा, 8 सेकेंड के बाद टोटल 76 सेकेंड के बाद क्या हो रहा है, पेनाल्टी ब्रेक लग जा रहा है। तो हर एक जो लोकोमोटिव है इसके जो VCD लगाया गया है 60 सेकेंड के बाद क्या होगा, ये 18 सेकेंड और देखेगा, उसके बाद VCD penalty brake apply हो जाएगा और लोको खड़ा हो जाएगा। तो ये है हमारा VCD के काम। ये VCD vigilance control unit जो हमारा लोको में लगाया जाता है, लोको को प्रोटेक्शन करने के लिए एंड एक्सीडेंट से बचाने के लिए एंड जो लोको का क्रू है उसको अलर्ट करने के लिए। तो इसको अलर्ट करने के लिए ये VCD दिया जाता है। और एक चीज़, हमारा ये जो VCD है वो हमारा लोको जब खड़ा रहेगा, जब मान लीजिए लोको का स्पीड 2 kmph के नीचे होगा और लोको जब खड़ा रहेगा तब ये VCD को हम लोग का एक्नॉलेज करने का ज़रूरत नहीं है, तब VCD हमारा एक्चुएट नहीं होगा, ठीक है। तो 2 kmph के बिलो में हमारा स्पीड रहेगा, लोको खड़ा रहेगा। और मान लीजिए हमारा लोको में A9 SA9 हम लोग यूज़ किया है, तो तब हमारा क्या होगा, ये VCD हमारा काम में नहीं आएगा, इसको 60 सेकेंड के अंदर नहीं दबाना होगा इस कारण से। और हमारा मान लीजिए MU लोको है, तो MU लोको में पीछे वाला जो लोको रहेगा उसमें क्या होगा ना, VCD हमारा स्लीपिंग मोड में रहेगा, उसमें VCD तो कोई नहीं रहता है लोको में, पीछे वाला लोको में तो कोई नहीं रहता है, तो उसका जो VCD रहेगा वो स्लीपिंग मोड में रहेगा।
तो ये सारा चीज़ हम लोग करने से क्या होगा, VCD हमारा काम में नहीं आएगा, VCD actuate नहीं होगा। तो आज का वीडियो आप लोग का अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में नेक्स्ट कोई टॉपिक के साथ।